नमस्ते, मैं Rahul Rawat एक और नई वीडियो में अगेन आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं आप सभी लोग बिल्कुल स्वस्थ होंगे। एक और नई वीडियो में आप सभी लोगों के लिए लेके आ गया हूं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब बटन को जरूर प्रेस कर देना, साथ ही में पास में बने नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर हिट कर देना। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे।
जानकारी के लिए आपको बता दें, जो पहला नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है एसएमपीबी उत्तराखंड के अंतर्गत रिलीज़ किया गया है, राज्य औषधि पादप बोर्ड उत्तराखंड देहरादून के अंतर्गत। राज्य औषधि पादप बोर्ड उत्तराखंड में प्रशासनिक कार्यों के संपादन हेतु एक परामर्शदाता के अनुबंधन आधार पर तैनाती हेतु एक वर्ष की अवधि, जिसे किसी किए गए कार्य, आपके जो कार्य आप डन करेंगे परफॉर्मेंस के आधार पर उसे आगे बढ़ाया जा सकता है। अनुबंधन आधारित नितांत स्थायी पद पर निम्न विवरण के अनुसार नियत मानदेय पर दिनांक आपका 30 दिसंबर 2022 को पूर्वाह्न 11 बजे राज्य औषधि पादप बोर्ड उत्तराखंड देहरादून में इसका वॉक इन इंटरव्यू आयोजित किया जाएगा, यानी तात्कालिक साक्षात्कार आपका आयोजित किया जाएगा, जिसमें हेतु योग्य एवं अनुभवी उम्मीदवारों से आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। ठीक है, अगर हम इसके पदनाम व नियत मानदेय की बात करें तो परामर्शदाता के लिए एक पद जारी किया गया है नियत मानदेय, जिसमें पच्चीस हज़ार रुपये दिया जाएगा प्रति माह, नेगोशिएबल रहेगा। अनिवार्य अर्हताएँ की अगर हम बात करें तो केंद्र व राज्य सरकार स्वायत्तशासी संस्था से अगर सेवानिवृत्त अधिकारी हैं आप, साथ ही में औषधि एवं संगंध पादप क्षेत्र में आपको कार्यानुभव की इसमें वरीयता दी जाएगी। अगर आपके पास ये एक्सपीरियंस है, वह अनिवार्य अर्हताएँ जो मांगे गए हैं वो हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। कार्य एवं उत्तरदायित्व की अगर हम बात करें, आधिकारिक अनौपचारिक पत्र, मेमो नोट शीट व अन्य दस्तावेज तैयार करना है, विभागों संगठन संस्थाओं के साथ समन्वय स्थापित करना, बोर्ड कार्यालय का इसमें सामान्य प्रशासन दिन प्रतिनिधि गतिविधियों का संपादन करना है। नेक्स्ट उसमें बोर्ड की वार्षिक कार्य योजना तैयार करना, भौतिक एवं वित्तीय रिपोर्ट प्रस्तुत करना, आवश्यकता अनुसार अन्य रिपोर्ट तैयार करना, साथ ही मुख्य कार्यकारी अधिकारी द्वारा निर्देशित अन्य कार्य। तो नियमों शर्तें बात करें तो मुख्य कार्यकारी अधिकारी के अंतर्गत नियमों शर्तें दी गई हैं। अगर अभ्यर्थी की आयु 1 जुलाई 2022 को पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। साथ ही में नियुक्ति पूर्णतः आपका टेम्प्रेरी रहेगा, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस रहेगा, 1 ईयर्स आपके परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग इसे एक्सटेंड किया जा सकता है। अभ्यर्थी को अपने मूल प्रमाण पत्र तथा शैक्षिक योग्यता, कार्यानुभव, सेवानिवृत्ति से संबंधित समस्त प्रमाण पत्रों की छाया प्रति आपको 30 दिसंबर 2022 को साक्षात्कार समिति के समक्ष प्रस्तुत करनी होगी। साथ ही में साक्षात्कार हेतु कोई यात्रा भत्ता देय नहीं होगा। किसी प्रकार के विवाद की स्थिति में पूर्ण पूर्ण रूप से मुख्य कार्यकारी अधिकारी राज्य औषधि पादप बोर्ड उत्तराखंड का ही निर्णय आदि इसमें बाध्यकारी होगा एवं न्यायालय क्षेत्र देहरादून में होगा। शॉर्ट नोटिफिकेशन भी इसके अंतर्गत अटैच किया गया है, जिसका पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप उत्तराखंड ओपन, साथ ही में हमारा फेसबुक पेज है जो उत्तराखंड ओपन लर्न, वो फेसबुक ग्रुप है उत्तराखंड ओपन लर्न, आप कनेक्ट हो सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। परामर्शदाता हेतु बायोडेटा प्रपत्र दिया गया है। आपको हर एक भर्ती विज्ञापन की पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप व फेसबुक ग्रुप व पेज के माध्यम से ही प्रदर्शित की जाती है। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने ज्वाइन नहीं करा है आप ज़रूर ज्वाइन करें।
So by the way this video sponsor by Rahul Rawat 2.0। जिन भी कैंडिडेट्स को नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, हमारा अनदर चैनल Rahul Rawat 2.0 भी है, जहां पर आपको एजुकेशनल टाइप कंटेंट ही देखने को मिलेगा। इनफैक्ट जिन भी कैंडिडेट्स ने सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर सब्सक्राइब करें, भाई को सपोर्ट करें and we love you all, thank you. Next जो भर्ती विज्ञापन रिलीज़ किया गया है या जो पोस्ट रिलीज़ की गई हैं उत्तराखंड पूर्व सैनिक कल्याण निगम लिमिटेड के अंतर्गत रिलीज़ किए गए हैं। Vacancy detail of RPO Haldwani for outsourcing last update किया गया है 17 दिसंबर 2022 की डेट में, जिसके अंतर्गत आपको पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में department chief medical officer Pithoragarh के अंतर्गत पोस्ट फॉर सीएससी धारचूला के लिए पर्यावरण मित्र के लिए रिलीज़ किया गया वन पोस्ट और इसमें fifth only ex army navy air force person dependent of ex UPNL Dharchula place of posting रखी गई है। नेक्स्ट नैनीताल के लिए तराई पूर्वी वन प्रभाग रामनगर गनमैन के लिए चार पद रिलीज़ किए गए हैं। नैनीताल में आशुलिपिक के लिए वन पोस्ट हैं। उधम सिंह नगर में डिस्ट्रिक्ट इन्फॉर्मेशन ऑफिसर रुद्रपुर में संरक्षक कम डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए वन पोस्ट जारी किया गया है और प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपका रुद्रपुर ही रखा गया है। उधम सिंह नगर के अंतर्गत डिस्ट्रिक्ट इन्फॉर्मेशन ऑफिसर रुद्रपुर के अंतर्गत यूएस नगर में आपका लिपिक के लिए एक पद जारी किया गया है। साथ ही अल्मोड़ा के लिए गवर्नमेंट पीजी कॉलेज स्यालदे अल्मोड़ा में क्लास फोर के लिए वन पोस्ट है एंड इसमें उधम सिंह नगर में Kasturba Gandhi girls residential school Sitarganj में अल्पकालिक टीचर मैथ्स एंड साइंस के लिए एक पद जारी किए गए हैं। प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपका सितारगंज रहेगा। साथ ही में उधम सिंह नगर में आपका Kasturba Gandhi girls residential school Sitarganj में आशुलिपिक टीचर सामान्य के अंतर्गत एक पद जारी किया गया है। उधम सिंह नगर में कस्तूरबा गांधी और गर्ल्स रेजिडेंशियल स्कूल सितारगंज में अल्पकालिक शिक्षक हिंदी एंड पद जारी किया गया एक। उधम सिंह नगर में आपका Kasturba Gandhi girls residential school Sitarganj में अकाउंटेंट डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए वन पोस्ट जारी किया गया है। उधम सिंह नगर में आपका समग्र शिक्षा अभियान यूएस नगर में एमआईएस कोऑर्डिनेटर के लिए वन पोस्ट है। इसके अंतर्गत आपका शैक्षिक योग्यता बीसी एमसीए और ex ex serviceman dependent US Nagar की आपका प्लेस ऑफ पोस्टिंग रखा गया है। बागेश्वर में आपका समग्र शिक्षा अभियान बागेश्वर के लिए एमआईएस कोऑर्डिनेटर के अंतर्गत भी वन पोस्ट है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपका बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट रहेगा। नैनीताल में आईआरबी बेलपड़ाव रामनगर में आपका पर्यावरण मित्र के लिए वन पोस्ट है। अल्मोड़ा में आपका the principal government medical college Someshwar में पर्यावरण मित्र के लिए वन पोस्ट है। नैनीताल में आपका Aryabhatta research institute of observational science A R I E S Nainital के अंतर्गत साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए छः पद जारी किए गए हैं। नैनीताल में आपका सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस नैनीताल में अनुचर के लिए कुक के लिए वन पोस्ट हैं। उधम सिंह नगर में आपका सिडकुल सितारगंज सुपरवाइजर के लिए टू पोस्ट हैं। प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपका सितारगंज ही रहेगा, ठीक है। चंपावत में एमटीएस के लिए वन पोस्ट है। नैनीताल में इलेक्ट्रीशियन के लिए तीन पद है। साथ ही नैनीताल जेल हल्द्वानी में आपका पर्यावरण के लिए मित्र महिला के लिए एक पद जारी किया गया है। और अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो पहले आपको यूपीएनएल की ऑफिशियल वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कराना होता है, उसके बाद आप बायोडेटा शेयर कर सकते हैं जहाँ पर दी गई आपके पास ईमेल आईडी है। So last but not least और आज की डेट का I think so one of the most important notification जो एस जे वी एन लिमिटेड के अंतर्गत रिलीज़ किया गया है। जी हाँ, आप जानते हैं जैसे S J V N limited mini Ratna schedule A company है, public sector undertaking invite application किए गए हैं एलिजिबल कैंडिडेट्स के लिए जिनके पास डोमिसाइल है उत्तराखंड का।
For undergoing one year apprenticeship training under the Apprenticeship Act 1961 in the trades mention below. जहाँ पर आप सभी लोग जानते हैं एस के अंतर्गत टोटल 60 पोस्ट के लिए आपका I T I trade apprentice के लिए पोस्ट रिलीज़ किया गया है। सिविल की अगर मैं बात करूँ, बहुत सारे ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप सर्च करते हैं जॉब के रिगार्डिंग में, तो सिविल के अंतर्गत में छः पोस्ट रिलीज़ की गई। इनफैक्ट आपके पास पी एस यू का एक्सपीरियंस रहता है। इलेक्ट्रिकल के अंतर्गत चार पोस्ट हैं, मैकेनिकल में चार पोस्ट हैं, ह्यूमन रिसोर्स के अंतर्गत थ्री पोस्ट हैं, फाइनेंस एंड अकाउंट्स के अंतर्गत थ्री पोस्ट हैं। तो इस तरीके से जो टोटल ग्रेजुएट अप्रेंटिस की मैं बात करूँ तो ट्वेंटी पोस्ट रिलीज़ किए गए हैं। सिविल के अंतर्गत इसमें बताया गया है, या फिर आप इसमें मान सकते हैं सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल में जो आपके चौदह पद जारी किए गए हैं। रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो फुल टाइम बैचलर डिग्री है अगर आपके पास engineering technology in relevant branch from the institute university recognise by A I C T E के अंतर्गत आती हैं, देन आप आवेदन कर सकते हैं। ह्यूमन रिसोर्स के अंतर्गत जो ग्रेजुएट लेवल ट्रेड अप्रेंटिस के लिए तीन पद जारी किए गए हैं। ग्रेजुएट हैं अगर आप टू ईयर का full time M B A from institute and university recognise by U G C with specialisation in H R. Finance and accounts के अंतर्गत तीन पोस्ट हैं। ग्रेजुएट हैं अगर आप टू ईयर का अगर आपके पास full time M B A from institute के अंतर्गत। साथ ही बताया गया university recognise by U G C with specialisation in finance के अंतर्गत। अगर मैं इसमें टेक्निक एंड डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए बात करूँ तो सिविल में बारह पद हैं, इलेक्ट्रिकल में तीन पद हैं, मैकेनिकल में तीन पद हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में दो पद हैं, ट्वेंटी पोस्ट हैं, ये आपकी डिप्लोमा बेस्ड पे हैं। फुल टाइम पॉलिटेक्निक डिप्लोमा अगर आपने करा है engineering and technology in relevant branch from institute university recognise by A I C T board of technical education of state, तो आप आवेदन कर सकते हैं ट्वेंटी पदों के लिए। आईटीआई अप्रेंटिस के लिए अगर मैं बात करूं टेक्नीशियन के अंतर्गत इलेक्ट्रीशियन के लिए छः पद हैं, ऑफिस सेक्रेटरी शिप के लिए आपका and stenography, office assistant, office management, fabricator, fitter, welder के लिए चार पद हैं और इनके लिए तीन पद पहले रिलीज़ किए गए हैं। और मैकेनिक, इलेक्ट्रॉनिक, जनरल मैकेनिकल के अंतर्गत तीन पद हैं। IT, information communication and computer assemble and maintenance के लिए चार पद हैं। इस तरीके से टोटल आपका आईटीआई के अंतर्गत ट्वेंटी पोस्ट रिलीज़ किए गए हैं। तो ट्वेंटी आपका आईटीआई टेक्नीशियन के लिए, ट्वेंटी डिप्लोमा के लिए एंड ट्वेंटी ग्रेजुएट लेवल के लिए। अगर आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ITI pass from any recognise university और इंस्टीट्यूट मांगा गया है टेक्नीशियन आईटीआई के लिए, तो आप जरूर ध्यान दीजिएगा। साथ ही बताया गया है एज लिमिट की बात करें तो minimum age limit eighteen year and the maximum will be thirty year. Age on closing date relaxable by five year for S C S T, three year for O B C, non creamy layer के लिए ten year and P W B D के लिए। स्टाइपेंड की बात करें ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए दस हज़ार रुपये पर मंथ है, डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप के लिए आठ हज़ार रुपये पर मंथ है, आई टी आई अप्रेंटिस के लिए सात हज़ार रुपये पर मंथ दिया गया है। और ट्रेनिंग ड्यूरेशन आपका वन ईयर रहेगा। रिजर्वेशन के बारे में बताया गया है, तो बहुत सारे अभ्यर्थी इवन मुझसे क्वेश्चन करते हैं सिविल के लिए या अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए, तो आपके पास ये बेस्ट ऑप्शन है आई थिंक अगर आप उत्तराखंड का, अगर आपके पास डोमिसाइल है तो। Preference to P F and P A के लिए बताया गया है, जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं। Only candidate who are domicile of Uttarakhand are eligible to apply.
साथ ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन ये दिया गया है, candidate who have undergone apprenticeship training in S J V N need not apply. Employment in S J V N के बारे में बताया गया है। इवन इसमें सिलेक्शन क्राइटेरिया दिया गया है, there will be no interview, the eligible candidate will be shortlisting on the basis of merit list form on the basis of marks secured in the matriculation examination tenth and I T I course and bachelor of engineering and technology as per the following detail. तो यहाँ पर अप्रेंटिसशिप की अगर मैं बात करूँ ग्रेजुएट लेवल पे ट्वेंटी परसेंट होगा टेंथ मार्क्स का, ट्वेंटी परसेंट होगा twelfth diploma and sixty percent aggregate in the engineering and M B A के अंतर्गत। इस तरीके से आपका सेम डिप्लोमा के अंतर्गत भी thirty percent of tenth marks and seventy percent of diploma in engineering and I T I की अगर मैं बात करूँ thirty percent to tenth marks and seventy percent to I T I weightage इसमें दिया गया है वन हंड्रेड मार्क्स का टोटल आपका, ठीक है। नेक्स्ट उसकी अगर हम बात करें किस तरीके से आपके आवेदन करना है, ऑफिशियल वेबसाइट की जानकारी दिया गया है, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर मैं बात करूं, close commencement of online registration for submitting application 19 दिसंबर 2022 से स्टार्ट हो जाएंगे। साथ ही में closing date for submitting application through website आठ एक दो हज़ार तेईस इसकी डेट रखी गई है। नोट दिया गया है जिसे आप रीड आउट कर सकते हैं। जिन भी कैंडिडेट्स का ऑलरेडी एस जे वी एन के अंतर्गत अप्रेंटिस चल रहा है उनको अगेन अप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है।
So guys, that's end of the video. If you think and if you really enjoy the video, then hit the like button and subscribe to the channel for more future video. In fact, let me in the comments below if you wanna watch more such video. I will see you in the next one. Till then, bye bye, take care and thank you. Thank you for watching this video.